अब खबर भी ना ऐसे है रगुनादपुर गाम में भव नव निर्मित चारबुजनाथ मंदिर में 151 कलश यात्रा के साथ भागवत कथा का सब्त दिवस्य काईकरम पंडित कथावाचक आचार्य श्री विश्नु महराज बढ़ गाउन दन्त किशोर दादीच पंडित राजाराम दादीच रामजरित पाठक पंडित अर्थक के सानिदे में समपन हुआ ग्रामवासी ने बताई कि ग्राम में विगत पांच वर्षों से चार बुजनाथ मंदिर निर्मान का कारे चल रहा था जिसमें समस्त ग्रामवासीों ने तन, मन, धन से सहयोग कर भवे मंदिर 71 फीट की उचाई तक बनाया है प्रथम तलपे आकरशित गनेश जी की मूर्ति स्थापित की गई है तथा दियूतिय तलपे शीर राम परिवार की भव मूर्तिया स्थापित की गई है तीरतिये तल पे भगवान राधा कृष्ट ने शीव बजरंग बली सहित सभी हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों के प्राण परतिष्ठा की गई है ग्राम के वरिष्ट नागरिकों ने मंदिर के शिखर पे कलश के स्थापना की गई है विज्यान पंडितों के सानिद्धे में 21-21 हवन कुंडों में एक से एक जोडों ने भाग लिया तथा शाम को ग्रामीनों ने प्रसादी का भोग लगा कर प्रसाद वित्रित किया तथा बैंड बाजों के धुन पे नास्ते गाते, भागवत कथा और संतों के हर्ष उल्लास के साथ विदाई की गई किसानों ने इस आउसर पे सभी गाउं में सभी मंदिरों को कुल दुलहन की तरह सजाया आसपास के ग्रामीनों ने छोटे से बड़े गाउं जो भी ये वो लोगभव मंदिर को देखने आए और बहुत प्रशंशा किया किसानों को किस अजया अढ morals किसानों कुले वोगभव मंदिर को देखने के साथन Mao ने लुब वोगभव मंदिर को देखने के सब्त हाई ग्रामीनों के कुल दुलतिए